आइए चर्चा को जारी रखते हैं। मैं आपके साथ हूं भुवनेश चंद Mathur, आशीष सिंह लेक्चर से। हमारी चर्चा का आज विषय जो चैप्टर हम करने जा रहे हैं, पालमपुर में खेती, भूमि स्थिर है। देखिए पहला फैक्टर है भूमि कारक। पालमपुर में खेती उत्पादन की प्रमुख क्रिया है। इस बात का मतलब हो गया इस गांव की जो हम पढ़ाई कर रहे हैं, पालमपुर में खेती उत्पादन की प्रमुख क्रिया है। नंबर वन एक्टिविटी क्या होती है यहाँ पे? कृषि कार्य, खेती उत्पादन। ठीक है, काम करने वालों में पिचहत्तर प्रतिशत लोग अपनी जीविका के लिए खेती पर निर्भर हैं। <clears throat> अब जितनी भी आबादी है इस गांव की, उसका पिचहत्तर प्रतिशत हिस्सा हमारा कौन से कामों में लगा हुआ है? अपनी जीविका के लिए खेती पर आश्रित हैं। खेती ही उनका व्यवसाय है, डायरेक्टली है या इनडायरेक्टली है। निर्भरता उनकी आजीविका के लिए खेती है। वे किसान अथवा कृषि श्रमिक हो सकते हैं। इस तरह के गांवों की अगर हम आ, केस स्टडी कर रहे हैं तो ये लोग, ये किसान जो है कृषि श्रमिक, यानी खुद का भी खेत हो सकता है और दूसरे के खेत पर भी काम करने जा सकते हैं। इस बात का आशय ये है। ठीक है, इन लोगों का हित खेतों में उत्पादन से जुड़ा हुआ है, <clears throat> यानी जीवन धारा ही कह लीजिए, इन लोगों का हित खेतों में उत्पादन से जुड़ा हुआ है। अगर दूसरे के खेत पर मजदूरी करने जा रहे हैं तो उससे कुछ वेतन रूप में मिल जाता है, पैसा, मजदूरी मिल जाती है। खुद का खेत है तो उत्पाद को बेच के गुजर बसर चलती है परिवार की। लेकिन याद रखिए <clears throat> कृषि उत्पादन एक मूलभूत कठिनाई है। जितना कि हम लोग बातें करते हैं, बात कर रहे हैं, कृषि कार्य, खेती बाड़ी के कार्य आपको मालूम है उतने सरल नहीं हैं जितने की दिखाई दे रहे हैं। ऐसा नहीं है, आसान नहीं है ये काम, बहुत मेहनत है, पेशेंस यानी धैर्य चाहिए खेती के कार्यों में। ऊपर से नुकसान भी हो सकता है। खेती में प्रयुक्त भूमि क्षेत्र वस्तुतः स्थिर होता है। <clears throat> क्या कोई जमीन बढ़ा सकते हैं आप लोग? स्थिर है, जो भी आपका खेत का नाप है स्थिर है ना, तो आप बढ़ा तो सकते ही नहीं हो, है ना। पालमपुर में वर्ष 1960 से आज तक जुताई के अंतर्गत भूमि क्षेत्र में कोई विस्तार नहीं हुआ है। <clears throat> यानी कि जमीन कोई नई प्राप्त नहीं हुई है, जो है उसी में गुजर बसर करनी है। कितने साल से? 1960 से। आज क्या चल रहा है? 2021। कितने साल बीत गए? <clears throat> यानी कि लगभग 60 साल में वहीं की वहीं जुताई के अंतर्गत भूमि उतनी की उतनी है।
उस समय तक गाँव की कुछ बंजर भूमि को कृषि योग्य भूमि में बदल दिया गया था। यानी आज़ादी के बाद से बात करें कुछ वर्षों की, तो कुछ ज़मीन हमको नहीं मिली है गाँव वालों को, कुछ बंजर भूमि को ठीक कर लिया, ट्रीटमेंट कर दिया उसका, <clears throat> है ना, कुछ बंजर भूमि हाथ आई है, कृषि योग्य बनना उसको हमने कर दिया, वो कृषि योग्य में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। नई भूमि को खेती योग्य बनाकर कृषि उत्पादन को और बढ़ाने की कोई गुंजाइश नहीं है। हमको क्या बताया जा रहा है इस गाँव की कहानी के माध्यम से कि अब आज की तारीख में नई भूमि प्राप्त नहीं हो रही है, कोई टुकड़ा हमें एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है कि जिसको हमके खेती को योग्य बना दें, खेती योग्य बना लें उसको, कृषि उत्पादन और बढ़ा लें और लोगों को आजीविका मिल जाए, ऐसा नहीं हो रहा है। और बढ़ाने की कोई सीमा नहीं है, कोई गुंजाइश ही नहीं है। अब कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि इस पालमपुर में थोड़ी सी भी ज़मीन हमको बंजर भूमि खेती योग्य बना भी लें, ऐसी कोई सूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। इस बात के दो मीनिंग हो गए मेरे लिए, दो अर्थ हो गए कि जो है भूमि उसी में गुजर बसर करनी है, ठीक है। तो बड़ी ये आ, मुश्किल वाली समस्या है, शायद आप मेरी बात को समझेंगे। ये स्थिति हर गाँव के लिए, हमारे लिए भी बड़ी मुश्किल है। <clears throat> भूमि मापने की स्टैंडर्ड इकाई क्या है? हेक्टेयर में नपती है, ठीक है। यद्यपि गाँवों में भूमि का माप बीघा, गुंठा आदि जैसी क्षेत्रीय इकाइयों में भी किया जाता है। हर देखिए, हर प्रांत की अपने अलग भाषा है भारत में, और हर जिलों में अलग अलग नाप से भी इसको नापते हैं, है ना। कई पहाड़ी क्षेत्रों में नाली का नाम भी देते हैं, कई जगह मुरब्बा भी कहते हैं, तो ये नाप अपने अपने अलग अलग हैं, ठीक है। आदि जैसी क्षेत्रीय इकाइयों में भी किया जाता है। एक हेक्टेयर का मतलब, अब ये स्टैंडर्ड की बात कर रहे हैं, एक हेक्टेयर 100 मीटर की भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर होता है। <clears throat> एक हेक्टेयर को आप अंदाज कर लीजिए क्या हो गया, 100 मीटर की एक भुजा है तो चार हो गई उसकी, आप नाप सकते हैं। क्या आप एक हेक्टेयर के मैदान की क्षेत्र की तुलना अपने स्कूल के मैदान से कर सकते हैं? क्या आप जाइएगा, जब भी स्कूल जाएं देखिए कितना बैठता है वो, हेक्टेयर में नाप के देखिए और पूछ भी लीजिए, कोई जान अगर कोई बता सकते हैं सर वगैरह, जरूर देखिए कि एक हेक्टेयर में कितनी ज़मीन आएगी, है ना। तो उससे हमें आइडिया होगा कि इतना खेत इतना बड़ा, अंदाज लग जाएगा आपको, ठीक है। <clears throat> क्या उसी भूमि से अधिक पैदावार करने का कोई तरीका है? अब हम आ गए एक ऐसे बिंदु पे कि गांव में असीमित ज़मीन नहीं है। अब समस्या ये आई कि अब जो सीमित संसाधन, सीमित ज़मीन है हमारे पास, उसमें खेती बाड़ी का उत्पादन कैसे बढ़ाएं?
क्या ऐसा किया जाए? ऐसे कदम कौन कौन से हो सकते हैं जिससे कि उत्पादन बढ़ जाए? क्योंकि ज़मीन तो अब हम बढ़ा नहीं सकते, कोई ऐसी सूरत गुंजाइश हमने देखा नहीं निकल रही। उसी भूमि से अधिक पैदावार करने का कोई तरीका है? इसका जवाब हम खोज रहे हैं। यहाँ जिस प्रकार की फसल पैदा की जाती है और जो सुविधाएँ गाँव वालों के पास हैं, उन्हें देखते हुए पालमपुर उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग के गाँव की तरह लगता है। और ये जो चैप्टर लिखा गया है, ये सच में एक अंग्रेज ने खोज की थी। बुलंदशहर के पास एक जगह है, ये वहाँ के गाँव की सारी रूपरेखा है, ठीक है ना। तो ये सारी कहानी कहाँ की है? बुलंदशहर के पास के एक गाँव की कहानी है। तो ये सच में ऐसा है। हम्म, उन्हें देखते हुए पालमपुर उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग के गाँव की तरह लगता है। पालमपुर में समस्त भूमि पर खेती की जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पालमपुर में समस्त भूमि पर खेती की जाती है। जरा भी जमीन नहीं छोड़ी गई है, जो भी उपलब्ध है सब पर खेती कार्य चालू है, कृषि कार्य किया जा रहा है। कोई भूमि छोड़ी नहीं गई है, कोई भूमि बेकार नहीं छोड़ी जाती है, सारी की सारी किसी न किसी काम आ रही है। याद रखिए। <clears throat> बरसात के मौसम में हम क्या कहते हैं, बारिश के मौसम को खरीफ, जब मानसून आता है हम उसको खरीफ कहते हैं। किसान ज्वार और बाजरा उगाते हैं। इन पौधों को पशुओं के चारे के प्रयोग में लाया जाता है। तो फसल की फसल हो गई, ज्वार बाजरा हो गया, और जो बच गए उसको जानवरों को डालते हैं चारे के रूप में। इसके बाद दूसरी फसल की बता रहे हैं हमें, इसके बाद अक्टूबर और दिसंबर के बीच आलू की खेती होती है। ठीक, सर्दी का मौसम जो रबी, सर्दी के मौसम की फसल को क्या कहेंगे? रबी की फसल में खेतों में बहुत ही आवश्यक गेहूँ उगाया जाता है। गेहूँ की फसल उत्तर प्रदेश की जानी मानी फसल है, आप जानते ही हैं। अब उत्पादित गेहूँ में से परिवार के खाने के लिए रखकर, भाई हर किसान के घर में गेहूँ उठता है, है ना, रोटी के लिए रखकर शेष जो बच गया गेहूँ किसान रायगंज की मंडी में बेच देते हैं। इसको मैं हाईलाइट करूँगा कि अब जो गेहूँ हुआ, उत्पादित हो गया गेहूँ, तो परिवार के लिए रख लिया, और जो बच गया <coughs> मान लो परिवार में छह जने हैं, ठीक है, तो हम मान लेते हैं नॉर्मल दस बारह बोरी खुद के घर के खर्चे के लिए रख ली, बाकी अब जो भी ऊपर हुआ उसके वो बेच के आ जाता है। रख कर शेष गेहूँ किसान रायगंज की मंडी में बेच देते हैं, ताकि पैसा आ जाए, कैश आ जाए, रुपया, ठीक है। भूमि के एक भाग में गन्ने की खेती भी की जाती है। अब साथ के साथ एक हिस्सा है खेत का, उसमें थोड़ा गन्ना भी लगा दिया, जिसकी वर्ष में कितनी बार कटाई होती है गन्ने की? सिर्फ एक बार।
कहाँ जाता है गन्ना? गन्ना अपने कच्चे रूप में या गुड़ के रूप में शाहपुर के व्यापारियों को बेचा जाता है। स्पेशली आपने देखा होगा गन्ना जो है शुगर मिल में भी जला जाता है। अगर बहुत आसपास शुगर मिल है वहाँ पर भी गन्ने का किसान उनको सप्लाई करता है। ठीक है, तो यहाँ क्या हो रहा है, इस गाँव में गन्ना अपने कच्चे रूप में <clears throat> या गुड़ के रूप में शाहपुर के व्यापारियों को बेच देते हैं। या तो गन्ना काटा, गन्ना यूँ ही व्यापारियों को बेच दिया या गुड़ बनाने वालों को दे दिया। इस तरह से गन्ने का उत्पादन का प्रयोग हो जाता है। गेहूँ अपने घर के काम के लायक रख लिए, ऊपर जो गेहूँ बचे, जो कुछ भी बचा वो मंडी में जाके किसान बेच देते हैं, उससे कैश मिल गया, पैसा कैश हाथ में आ गया। तो उससे सारे साल हमको गुजर बसर करनी है। पालमपुर में एक वर्ष में किसान, हमने क्या देखा, तीन अलग अलग फसलें इसलिए पैदा कर पाते हैं क्योंकि वहाँ पर क्या है, सबसे बड़ी चीज सिंचाई की सुविकसित व्यवस्था है। अब सोचिए, मानसून में तो खरीफ की फसल हो गई, बाकी रबी और आलू कैसे होंगे, मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सिंचाई का साधन अवेलेबल है, उपलब्ध है। इसीलिए यहाँ का किसान तीन अलग अलग फसलें पैदा कर रहा है। ठीक है, पालमपुर में बिजली जल्दी ही आ गई थी, यह भी बहुत खुशी की बात है कि पालमपुर में बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित है। बहुत बड़ा पॉइंट है ये। उसका मुख्य प्रभाव यह पड़ा कि सिंचाई की पद्धति बदल गई। अब क्या होगा कि आप अपने पंप को डीजल की जगह बिजली से चला सकते हैं, तो सिंचाई की पद्धति बदल गई। सुनिश्चित हो गई बात कि जब भी खेतों को पानी पिलाना है, बिजली की उपलब्धता है, पंप चल जाएगा हमारा। ठीक है, तब तक किसान कुओं से रहट द्वारा पानी निकालकर छोटे छोटे खेतों की सिंचाई करते थे। अब ये आराम हो गया। एक तो क्या है, तीन फसल ले सकता है यहाँ का किसान, ठीक। दूसरे नंबर बिजली की उपलब्धता है। तीसरा सिंचाई के सुविकसित इंतजाम आते हैं यहाँ पे। छोटे खेतों की सिंचाई कर सकते हो, बड़ों की कर सकते हो, सब जगह आप पानी पहुँचा सकते हैं। अब लोगों को यह भी समझ में आ गया कि बिजली से चलने वाले नलकूप से ज़्यादा अच्छे तरीके से आप सिंचाई कर सकते हैं, मनचाहा पानी जहाँ जितना पहुँचाना है पहुँचा सकते हैं। प्रारंभ में कुछ नलकूप सरकार द्वारा लगाए गए थे। अब क्या हुआ, अब लोगों ने अपने भी लगा लिए, पर जल्दी किसानों ने अपने अपने निजी नलकूप लगाने का प्रयास प्रारंभ कर दिया। उसका क्या असर हुआ परिणाम स्वरूप 1970 के दशक के मध्य तक 200 हेक्टेयर के पूरे जुते हुए क्षेत्र की सिंचाई होने लगी। मेरी नज़र में ये बहुत बड़ी बात है। इन सब बातों का असर हमारे किसान भाई पे क्या पड़ा? 1970 के दशक के बीच तक आते आते 200 हेक्टेयर उस पूरे गाँव की भूमि पूरे जुते हुए क्षेत्र की सिंचाई होने लगी। मतलब अब ऐसा कोई खेत शायद प्यासा नहीं रहा होगा कि वहाँ पे नलकूप या बिजली के पंप से पानी की सप्लाई सुचारू रूप से ना जाती हो। हमें ये पहचान करनी है, हमें ये समझना है इस स्लाइड में, और मैं आपके लिए हाईलाइट कर रहा हूँ। आप किताब के साथ भी बैठकर देखें इस वीडियो को, बहुत जल्दी आपको समझ में आ जाएगा। शुरू के दिनों में सरकार ने कुछ नलकूप लगा दिए कि देखिए इनका क्या फ़ायदा होता है। फिर क्योंकि आवक बढ़ी, आमदनी बढ़ी, किसानों ने फिर अपने ही निजी स्तर पर ये नलकूप भी लगवाए। उसका असर ये हुआ कि 1975 के बीच की बात मान लेते हैं हम कि 200 हेक्टेयर भूमि पर जो भी जुती हुई थी उस पर सिंचाई होने लग गई। ये बहुत बड़ा एक आ, हमारे भारत देश के लिए गौरव गौरव वाली बात है। <laughs> एक वर्ष में किसी भूमि पर, हमारा सवाल का जवाब चल रहा है, एक से ज़्यादा फसल पैदा करने को बहुविधा फसल प्रणाली कहते हैं। मतलब क्या कह रहे हैं, एक वर्ष में समय कितना, एक वर्ष, एक से ज़्यादा फसल पैदा करने को हम बहुविध फसल प्रणाली कहते हैं। तीन तीन बार हो रही है ना फसलें, तो बहुविध हो गई। यह भूमि के किसी एक टुकड़े में उपज बढ़ाने की सबसे सामान्य प्रणाली है। क्योंकि देखिए ज़मीन तो हमारे पास वही सीमित है। थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम इस विषय में <clears throat> कि ज़मीन तो सीमित ही रह गई, अब क्या किया जाए। अब जैसे मान लेते हैं कि ज़मीन इतनी सीमित है, ये तो बढ़ नहीं सकती। अब अगर ये पूरे में ये पूरे में सिंचाई हो रही है, देखिए इस तरह से हम समझ भी लेते हैं, पूरे में सिंचाई का काम चल रहा है। ये गांव का नक्शा बना दिया मैंने एक रफ, पूरे में सिंचाई हो रही है, तीन तीन फसलें हो रही हैं। घर के काम की फसल रोक लेते हैं थोड़ा सा, जितना अपने खर्चा होता है घर में, बाकी बचा उत्पादन है ना वो हम मंडी में जाके बेच आते हैं। तो कुछ हमको कैश पैसे की आमद मिल गई, आमदनी बढ़ गई किसान की, बिजली आई हुई है इस गांव में, समुचित विकास हो रखा है। <clears throat> सड़क बनी हुई है, पास के मंडी से हमारा आना जाना ट्रैक्टर, जीप, ट्रक इत्यादि है। इतना मतलब सुविधाएँ हैं हमारे पास, ठीक है। तो पालमपुर में सभी किसान कम से कम दो मुख्य फसलें पैदा करते हैं, कि एटलीस्ट कम से कम दो फसलें तो हो ही रही हैं, कम से कम दो फसल तो हो ही रही है। कई किसान पिछले 15-20 वर्षों से तीसरी फसल के रूप में आलू पैदा कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। कई किसान पिछले 15-20 वर्षों से तीसरी फसल भी हो रहे, होने लग गई है। आलू की भी अपनी वैल्यू है, तो आलू का उत्पादन भी हो रहा है, मतलब खरीफ की फसल हो गई, रबी की फसल हो गई, मौका लग गया तीसरी फसल हमारे आलू की भी हो गई, तो आलू तो घर के लायक रोक लेंगे, उसके बाद जो बचेगा वो मंडी में हम बेच देते हैं। तो इस तरह से ये काम यहाँ होने लग गया। और देखिए गेहूं का इस तरह से फोटोग्राफ है, बाजरा का है, गन्ने का है, आलू का है, ये ध्यान रखिएगा। भारत में सभी गांवों में ऐसी उच्च स्तर की सिंचाई व्यवस्था नहीं है। ये तो हमने एक केस लिया है पालमपुर का। भारत के अगर अधिकतम, अ, ज़्यादातर गांव देखेंगे ये वाली व्यवस्थाएं नहीं है, हैं? नदीय मैदानों के अतिरिक्त हमारे देश में तटीय क्षेत्रों में अच्छी सिंचाई होती है। जहां आप देखिए इस बात का मतलब बहुत गहरा है, <clears throat> बड़ी नदियों का किनारा है, वहाँ तो सिंचाई का साधन बहुत उपलब्ध है, या तटीय प्रदेश है हमारे, वहाँ सिंचाई का साधन मिलेगा। पर इसके विपरीत आप देखेंगे पठारी क्षेत्र, जैसे कि दक्षिणी पठार हमारा, बहुत ही सिंचाई के साधन कम है हमारे पास। और देश में आज भी कुल कृषि के क्षेत्र के 40% से भी कम क्षेत्र में ही सिंचाई होती है, यानी कि कुल कृषि क्षेत्र के 40% से भी कम पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। इस बात का मतलब है कि मान लीजिए कि मेरे पास एक खेत है 100 हेक्टेयर का, तो समझने के लिए है कि उसकी 40% ही मेरी योग्यता है, क्षमता है कि मैं उसमें सिंचाई के लिए पानी का इंतजाम कर पाऊँ। तो पूरे देश की हमारे हालत ये है। शेष क्षेत्रों में खेती मुख्यतः वर्षा पर निर्भर है, यानी कि मानसून पर, यानी कि खरीफ की फसल ज़्यादा कर है। इस बात से हमें ये, इस स्लाइड में हमें कोई ये सीखने को मिला। चर्चा हमारी क्या है, हर जगह पालमपुर गांव जैसी व्यवस्था नहीं है बिजली की, नदीय मैदानों की बात को हटा दीजिए, छोड़ दीजिए, तटीय क्षेत्रों को और हटा दीजिए। बाकी क्षेत्र में जैसे पठारी क्षेत्र है, दक्षिण का पठार है, सिंचाई की संभावनाएँ कम हो जाती हैं। वहाँ हम मानसून पर निर्भर हो गए, वर्षा पर। तो वर्षा पर निर्भर है तो एक ही फ़सल होगी, नहीं होगी ना दूसरी। तो ये हमको यहाँ बहुत गहराई से जानना और समझना है। तो आपने देखा कि दूसरा तरीका अधिक उपज के लिए खेती में आधुनिक कृषि विधियों का प्रयोग करना है। पहला तरीका हो गया हमारे पास सिंचाई का, दूसरा हो गया अधिक उपज के लिए खेती में अब क्या किया जाए, आधुनिक कृषि विधियाँ इनको यूज़ करें। उपज को भूमि के किसी टुकड़े में एक ही मौसम में पैदा की फ़सल के रूप में मापा जाता है। अब जो भी आपके उत्पादन हुआ, कैसे मेजर करते हैं, कैसे नापते हैं कि किसी टुकड़े में एक ही मौसम में पैदा की गई, उसके हिसाब से हम हिसाब निकालते हैं कि इसका उत्पादन कितना हुआ। तो 1960 के दशक के मध्य तक खेती में क्या था, पारंपरिक बीजों का प्रयोग किया जाता था। मान लेते हैं 1960 के आसपास तक पारंपरिक बीजों का, यानी जो फ़सल हुई उसमें से अच्छा सा बीज रख लिया और अगली जब फ़सल की ज़रूरत पड़ी वही बीज खेतों में डाल दिए, तो ये प्रयोग चलता था। उसका क्या था, उससे उपज अपेक्षाकृत कम आती थी, उससे उतनी बढ़िया फ़सल नहीं होती थी। परंपरागत बीजों को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है। ये एक फ़ायदा था कि पुराने समय से चले आ रही पद्धति से उन बीजों को अगर आपने बोला डाला है तो सिंचाई की आवश्यकता कम होगी, तो उनको पानी कम चाहिए होता है। तो हमने देखा परंपरागत बीजों को कम सिंचाई की आवश्यकता होती थी। अब उर्वरक उस समय कौन से डालते थे? उर्वरकों के रूप में गाय के गोबर या दूसरी प्राकृतिक खाद का प्रयोग करते थे। अब आप लोगों में से कईयों के खेत हैं, जाके देखिए, बातचीत कीजिए, आपको वैसे भी ये सब बातें मालूम होंगी जो कि ग्रामीण क्षेत्रों से हैं। यह सब किसानों के पास तत्काल ही उपलब्ध है। अब ये सब गाय का गोबर या हमारे प्राकृतिक खाद <clears throat> हर जगह उपलब्ध है, ठीक है। इन्हें इनको खरीदना नहीं पड़ता था। एक आराम ये था कि इसका कोई पैसा नहीं लगता था, ये नॉर्मल कंडीशंस में ही किसान के पास उपलब्ध है, हर गाँव में है, आपको मालूम ही है। अब क्या हुआ, 1960 के दशक के अंत में हरित क्रांति शुरू हुई ने भारतीय किसानों को अधिक उपज वाले बीजों के द्वारा गेहूँ और चावल की खेती करने के तरीके सिखाए। हरित क्रांति आप सब परिचित हैं।
हरित क्रांति शुरू हुई है हमारे भारत देश में 1960 के अंत में। उसमें क्या हुआ? भारतीय किसान को ये बताया गया कि अधिक उपज वाले बीज high yielding variety H Y V English में बोलते हैं, के द्वारा गेहूँ और चावल की खेती करने के तरीके सिखाए। तो <clears throat> मैं आपको बताना चाहूँगा कि हरित क्रांति का असर गेहूँ पर बहुत ज़बरदस्त रूप से देखा गया, चावल पर असर थोड़ा रुक कर आया, क्योंकि गेहूँ का जो क्षेत्र है उत्तर भारत, इसमें यहाँ के किसान ने इस चीज़ को फौरन अपना लिया। अपना लिया तो गेहूँ के उत्पादन में बेतहाशा वृद्धि भी देखी गई। अब क्या हुआ, परंपरागत बीजों की तुलना में एच I we बीजों से, एच वाई वी बीजों से एक ही पौधे से ज़्यादा मात्रा में अनाज पौधा होता है, ये हमको आज की तारीख में सब मालूम है। इसका क्या रिजल्ट आया, इसके परिणाम स्वरूप जमीन के उसी टुकड़े में पहले की अपेक्षा कहीं अधिक अनाज की मात्रा पैदा होने लगी एच वाई वी बीजों के आने से, हरित क्रांति 1960 में शुरू होने से। किसानों को जब बताया गया कि इसका ये फायदा है तो ये उत्पादन अधिक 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 होता गया। ठीक है, यद्यपि अति उपज प्रजातियों वाले बीजों से अधिकतम उपज पाने के लिए बहुत ज़्यादा पानी, क्या आपको करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पानी तथा रासायनिक खाद और कीटनाशकों की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक तो बीज आ गए, बहुत उत्पादन अच्छा होने लग गया, वो पानी के लिए हमें क्या दो चीज़ करनी पड़ी, बहुत ज़्यादा पानी, सिंचाई पर निर्भरता बढ़ गई। तीसरी बात, रासायनिक खाद का इस्तेमाल बढ़ गया। चौथी बात, कीटनाशकों की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ने लगी। ये मैं आपके लिए हाईलाइट जो कर रहा हूँ, ये हमें नॉलेज यानी ज्ञान और एग्ज़ाम दोनों के हिसाब से बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। वीडियो देखते समय मैं ये आपसे निवेदन करूँगा कि किताब रखें अपने सामने, तो आपको बहुत जल्दी जल्दी ये समझ में आने लगेगी, चर्चा आपके लिए बहुत अच्छी हो जाएगी, है ना। अधिक उपज केवल अति उपज प्रजातियों वाले बीजों, सिंचाई, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों आदि के संयोजन से ही संभव थी। और इसका सबसे अच्छा फायदा कौन से प्रांतों ने उठाया? भारत में पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने खेती ने खेती के आधुनिक तरीकों का सबसे पहले प्रयोग किया। सबसे पहले पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ये असर देखने को मिला। और कौन सी फसल में सबसे अधिक दिखा? गेहूं में। हैं, गेहूं में हमने आशातीत सफलता पाई हरित क्रांति में।
आधुनिक तरीकों का सबसे पहले इस्तेमाल जमकर हुआ पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश। इन क्षेत्रों में किसानों ने खेती में सिंचाई के लिए क्या किया? नलकूप और एचआईवी बीजों, रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशकों का प्रयोग करना शुरू कर दिया। जो इनको समझाया गया, बताया गया, ये मान गए और उसका प्रतिफल भी इनको बहुत अच्छा मिला। रिजल्ट इनके हाथों में बहुत अच्छा आया, किसान की आमदनी बढ़ गई, खुशहाली आ गई, हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भर भी हो गए। अब और आगे की बात, उनमें से कुछ ने ट्रैक्टर और फसल गहाने के लिए मशीनें खरीदी। अब उत्पादन बढ़ गया तो काटना पहले तो क्या आदमी कर लेते थे श्रमिक, अब फसल गहाने के लिए भी मशीनें खरीदनी, जिसने जुताई और कटाई के काम को तेज कर दिया और स्पीड आ गई काम में। और इससे क्या हुआ कि गेहूं की और ज़्यादा पैदावार हुई, पैदावार होगी तो बिकेगी और बिकेगी तो भाई हाथ में पैसा आएगा। पालमपुर में परंपरागत बीजों में से गेहूं की उपज 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर थी। एचआईवी बीजों से उपज 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तक पहुंच गई, मतलब ढाई गुना के आसपास हो गई, थोड़ा सा दुगनी मान लो। चलो, गेहूं के उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई, बहुत अधिक वृद्धि हुई। <coughs> किसानों के पास बाजार में बेचने को अब अधिशेष गेहूं की काफी मात्रा उपलब्ध थी। मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है हरित क्रांति के बाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, कुछ हिस्सा हमारा उत्तरी राजस्थान का लाभान्वित हुआ। हम्म, देख लीजिए फर्क, कहाँ पारंपरिक बीजों से 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर फसल हो रही थी और कहाँ जब मॉडर्नाइजेशन आया, क्रांति आ गई, हरित क्रांति, 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर गेहूं की फसल होने लग गई। तो उत्पादन होगा, अधिशेष होगा, अधिशेष हम बेच के आएंगे मंडी में तो पैसा मिलेगा। निश्चित रूप से किसान की आर्थिक स्थिति बहुत जल्दी बदली। तो ये पूरी साइकिल हम समझ लेते हैं एक बार। अधिक उपज वाले बीज मिले, ये कार्य हुआ, बीजारोपण हुआ। इधर दूसरा क्या, उर्वरक मिले इसमें, ये डले खेतों में, कीटनाशक आ गया। फिर दूसरा पॉइंट सिंचाई के साधन, क्योंकि एचआईवी बीजों को, कीटनाशक को, उर्वरक को पारंपरिक बीजों से पानी की मात्रा ज़्यादा चाहिए, तो नहरों का काम शुरू हुआ, पंप सेट आए हमारे पास, बांध बनाए गए, बिजली शुरू हुई गांव में, पालमपुर में तो बहुत पहले से है। तो आधुनिक कृषि के तरीके एच वाई वी बीज, रासायनिक उर्वरक आदि ने पूरा परिदृश्य खेतीबाड़ी का बदला।
तो ये हमारी चर्चा का विषय है। एच वाई वी बीज, अधिक उपज वाले बीजों ने पूरा हमारा पालमपुर की तस्वीर बदल दी और इसके साथ साथ पंजाब, हरियाणा, उत्तर पश्चिमी भारत की तस्वीर बदल दी। तो इससे हमारे को अधिशेष फसल प्राप्त होने लग गई।